हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है आप सभी का एक और लेटेस्ट टेक वीडियो में। दोस्तों वैसे तो ये वीडियो सभी के लिए है, चाहे वो कोई भी कंपनी का smartphone यूज़ कर रहे हो, किसी ब्रांड का smartphone यूज़ कर रहे हो आप, लेकिन अगर आप Samsung का यूज़ कर रहे हैं तो ये वीडियो आपको डेफिनेटली देखनी है, बिना स्किप करे देखनी है, क्योंकि Samsung के फ़ोन में मिली है Vulnerabilities और जो कि गवर्नमेंट ने ऑफिशियल बताया है, इसको Indian government ने बताया आपको ढूंढ के। Indian government की एक टीम है जिसका नाम है CERT, यानी कि computer emergency response team India. उन्होंने खुद बताया कि Samsung के स्मार्टफोन्स में Vulnerabilities मिली हैं, यानी कि कमी मिली है, जिनकी वजह से Samsung के स्मार्टफोन्स को हैक किया जा सकता है। कौन कौन से स्मार्टफोन है और उसके बचने के लिए आपको क्या करना है, Samsung ने अब तक क्या क्या इसके बारे में batane wala hun आज की इस वीडियो में। आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। CERT in computer emergency response team of India, इन्होंने बताया है कि Samsung के स्मार्टफोन्स में Vulnerabilities है जिसको फिक्स जल्दी से जल्दी करना होगा Samsung को, नहीं तो स्मार्टफोन यूजर जितने भी हैं Samsung के वो खतरे में पड़ सकते हैं। अब किन किन स्मार्टफोन यूजर्स को खतरा वो आपको बता देता हूँ। जिनके स्मार्टफोन में, यानी कि जिनके पास Samsung का स्मार्टफोन है और उसमें Android 11 है, Android 12 है, Android 13 है, Android 14 है, यानी कि अगर ये चार वर्जन पे आपका स्मार्टफोन चल रहा है और मैक्सिमम स्मार्टफोन इन्हीं चारों वर्जन पे चल रहे होंगे डेफिनेटली, है ना। 8 9 पे थोड़े बहुत हो सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम हो सकते हैं कि 11 12 13 14 पे ही चल रहे होंगे। तो इन स्मार्टफोन यूजर्स को बड़ा खतरा है जिनके पास Samsung का स्मार्टफोन है। इससे बचने के लिए क्या करना है और Samsung ने क्या किया इससे बचाने के लिए अपने कस्टमर्स को, तो Samsung ने सबसे पहले तो इस बात को एक्सेप्ट कर लिया कि जो CERT team कह रही है, यानी कि इंडिया की जो कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम बोल रही है वो बिल्कुल सही बोल रही है। उनके सिस्टम में कुछ ना कुछ Vulnerabilities जरूर है जिसकी वजह से उनका सिस्टम यानी कि उनके स्मार्टफोन्स हैक हो सकते हैं जिनके अंदर 11 12 13 14 कोई भी एंड्रॉइड वर्जन है। इससे बचने के लिए उन्होंने बोला है कि हम सिक्योरिटी पैच जो है दिसंबर का वो जारी कर रहे हैं, तो जारी कर रहे हैं और काफ़ी स्मार्टफोन्स के जारी हो गए हैं, अगर नहीं हुए तो फ्यूचर में बहुत जल्द होने वाले होंगे। तो आप लोगों को अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है, सॉफ्टवेयर अपडेट में जाना है, वहाँ पर जाकर सिक्योरिटी पैच को अपडेट कर लेना है। और ये बात Samsung के लिए तो मैं बोल ही रहा हूँ, लेकिन मैं हमेशा बोलता हूँ अपनी वीडियोज़ में जो इस टाइप की वीडियोज़ होती हैं कि भाई अपने जो सिक्योरिटी पैचेज हैं उनको प्लीज़ अपडेट कर लिया करो। काफ़ी लोग सोचते हैं कि सिक्योरिटी पैच है 400-500 एमबी का है, इससे कुछ होता जाता है नहीं, डाटा कटेगा, लेकिन भाई वो बहुत जरूरी होता है, हर 3 से 4 महीने में कंपनी जारी करती है, जिससे होता क्या है कि जितनी भी कमियां होती हैं उनके सिस्टम में वो उनको हर 3-4 महीने में फिक्स कर देती हैं, ताकि स्मार्टफोन पे हैक ना हो, कोई वायरस वगैरह ना आए, कोई दिक्कत ना आए। तो प्लीज़ टाइम से अपने फ़ोन्स को अपडेट कर लिया करो। CERT इनकी तरफ से आने वाला जो मैसेज है वो भी मैं आपको दिखा दूंगा जो Samsung कस्टमर्स के लिए आया है। और अगर आप ये भी जानना चाहते हैं कि कौन कौन सी Vulnerabilities है तो वो भी आपको बता देता हूँ। मैं कुछ Vulnerabilities के नाम बता देता हूँ। Knox Knox custom manager service जो है ना, उसके अंदर एक दिक्कत मिली है। ये जो नॉक्स सर्विस है वो Samsung यूज़ करता है अपने स्मार्टफोन में, तो इसकी जो लेयर है इसमें एक Vulnerabilities मिली जिसकी वजह से जो Hackers हैं वो आपके स्मार्टफोन में घुस सकते हैं। अब क्या क्या कर सकते हैं वो आपको जो ब्रॉडकास्ट मैसेजेस हैं उनका कंट्रोल ले सकते हैं, यानी कि किसी को मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। और आपके फ़ोन के अंदर जो पर्सनल डाटा है उसको भी वो ले सकते हैं, आपके फ़ोन को रिमोटली एक्सेस कर सकते हैं। और भी काफ़ी सारे काम हैं जो कि आपके Samsung के स्मार्टफोन के साथ वो कर सकते हैं। उसके ब्लोटवेयर के अंदर भी घुस सकते हैं, आपके फ़ोन में ऑटोमेटिकली कुछ भी इंस्टॉल कर सकते हैं। कुल मिला के आपका फ़ोन हाईजैक हो सकता है। ये सारी जो Vulnerabilities मिली हैं मैंने आप लोगों को बता दिया कि अगर आपके स्मार्टफोन में 11, 12, 13, 14 कोई भी वर्जन है एंड्रॉइड का, तो जाके प्लीज़ अभी चेक कर लीजिए। अगर अपडेट आ रहा है तो प्लीज़ जाके उसको अपडेट कर लीजिए। और अगर आप Samsung के यूज़र नहीं भी हैं तो एक बार जाइए चेक कर लीजिए, अगर सिक्योरिटी पैच का अपडेट है तो कर लीजिए। देखिए जितने जरूरी अपडेट एंड्रॉइड के होते हैं जैसे कि 11, 12, 13, 14, ये वाले जो अपडेट होते हैं इससे भी ज़्यादा जरूरी मैं मानता हूँ सिक्योरिटी पैच अपडेट्स को, क्योंकि उसके वजह से आपका फ़ोन सिक्योर रहता है और आपके फ़ोन के अंदर जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं कंपनी उनको फिक्स कर देती है हर 3 से 4 महीने में। तो जाके अभी अपडेट कर लीजिए अपने स्मार्टफोन को। वीडियो में एंड करने से पहले बताया था कि Samsung ने इस बात को एक्सेप्ट कर लिया कि उनके सिस्टम में Vulnerabilities मिली है, लेकिन उसने ये भी बताया कि 16 यानी कि 16 Vulnerabilities मिली है। मैंने तो आपको भी शॉर्ट में बता दिया कि क्या क्या हो सकता है आपके साथ में, 2-3 बातें बताई हैं, लेकिन 16 Vulnerabilities मिली है उनके सिस्टम में। तो प्लीज़ इग्नोर मत करना, अपने Samsung के डिवाइस को जाके अपडेट कर लेना अगर कोई अपडेट मांग रहा है। सिक्योरिटी पैच अपडेट छोटे होते हैं, 500, 600, 700, 800 बस मैक्सिमम इतने एमबी के ही होते हैं, ज़्यादा नहीं होते, तो जाके उनको अपडेट कर लेना। आज ki video में सिर्फ इतना ही है। अगर आपका भी Samsung का कोई डिवाइस है जिसके अंदर 11, 12, 13, 14 है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। आपने अपडेट कर लिया है और अपडेट मिल गया है तो वो भी कमेंट कर सकते हैं आप लोग। ये सारी चीज़ें कमेंट करके बता देना। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करना। और देखिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर कोई Samsung का यूज़र है आपके जानने वाला तो प्लीज़ उसके पास वीडियो जरूर शेयर कर देना। चैनल अपने सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, क्योंकि मैं इस टाइप की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से जुड़ी वीडियोस आप लोगों के लेके आता रहता हूँ। मिलूंगा आप लोगों से ऐसी किसी नेक्स्ट टेक वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।